hello everyone, आज के इस video में हम लोग देखेंगे class 8 के math के prashnawali 2.1 के संपूर्ण क्वेश्चन को इस video में हम लोग सॉल्व करेंगे। तो यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके video को लाइक कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप लोग का क्वेश्चन नंबर वन कहता है निम्नलिखित समीकरणों को हल करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है थ्री इंटू में है एक्स माइनस थ्री बराबर में है पंद्रह। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आप लोग का क्वेश्चन है, इसको देखिए। सबसे पहले आप लोग देखिएगा यहाँ पर ये जो है ये इधर क्या है, गुना में है ना, तो इसको आप लोग को क्या करना है, उधर ले जाना है भाग में, ठीक है। आप लोग को पता है जब यहाँ पर आप लोग जानते होंगे कहता है साइड चेंज साइन चेंज, मतलब साइड अगर चेंज होगा ना तो साइन भी चेंज होगा। साइन मतलब क्या, प्लस माइनस, ठीक है। अगर इधर गुना में है, इधर आकर भाग में हो जाएगा, तो इधर हम लोग बट्टे में दे देंगे। तो x माइनस थ्री इसको काट दीजिए, पाँच आ जाएगा, बराबर में आया पाँच, एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये इधर माइनस में है, इधर आकर क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। तो पाँच प्लस तीन यानी कि आठ, एक्स का मान आ चुका है आठ, यही आप लोग का क्या हुआ, उत्तर हुआ, ठीक है। यानी कि एक्स का अगर हम लोग एक्स का मान आठ रखें तो इसको हल करने पर पंद्रह आएगा, ठीक है। चलिए इसी प्रकार हम लोग प्रश्न नंबर दूसरा यहाँ पर देख लीजिए आप लोग, इसको अब हम लोग हल करते हैं। आप लोग बड़े ध्यान से समझिएगा सारे प्रश्नों को, ठीक है ना। तो इधर देखिए कहता है एक्स बटे दो है, इधर एक्स बटे दो लिख देंगे, बराबर देंगे पंद्रह, इधर ये माइनस में है, इधर आकर प्लस में हो जाएगा, होगा कि नहीं। तो एक्स बटे में तो पंद्रह सात को जोड़िएगा तो आएगा बाईस, और एक्स बराबर देखिए इधर ये क्या है, भाग में है, उधर जाकर गुना में हो जाएगा, तो बाईस गुना दो यानी कि एक्स बराबर आप लोग का चौवालीस होगा। चलिए बताइए समझ में आया। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखिए। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री को आप लोग यहाँ से समझ सकते हैं, एंड हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री को अब हम लोग कॉपी पर भी समझते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री को आप लोग को कैसे सॉल्व करना है। पहले माइनस टू एक्स है, बटे में सेवन है, तो इसको रहने दीजिए, इधर एट है, ये प्लस है, उधर जाकर माइनस हो जाएगा, माइनस टू एक्स बटे में सेवन बराबर हो जाएगा छः। अब देखिए ये इधर भाग में है, उधर जाकर क्या हो जाएगा, गुना में, तो माइनस टू एक्स बराबर आप लोग क्या लिखिएगा, बयालीस ना, छः सत्ते बयालीस। अब आप लोग को इतना लिखने के बाद देखिए क्या करना है, एक्स बराबर ये माइनस टू है, इधर आकर आप लोग को पता होगा कि माइनस टू बटे में इधर क्योंकि गुना में है ना, इधर आकर भाग में हो जाएगा। अब इसको काटिएगा तो आप लोग का माइनस इक्कीस यही उत्तर आएगा। चलिए बताइए समझ में आया आप लोग को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार आप लोग का यहाँ पर कहता है सेवन माइनस थ्री एक्स बराबर अठारह, तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप लोग का क्वेश्चन है, तो इसको देखिए क्या करना है आप लोग को। सबसे पहले इसको हम लोग ऐसे अगर सॉल्व करें, ये माइनस थ्री एक्स है ना, तो माइनस थ्री एक्स को इधर रहने देते हैं, इधर ये प्लस का है ना, इधर जाकर क्या माइनस का होगा। तो अब देखिए माइनस थ्री एक्स बराबर क्या आ गया, अठारह में से सात जाएगा कितना होगा, आप लोग को पता होगा ग्यारह होगा ना। अब एक्स बराबर हम लोग क्या लिखेंगे, ग्यारह बट्टे में माइनस थ्री, यही आप लोग का उत्तर हो जाएगा। कितना शॉर्ट है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है, आप लोग देख सकते हैं, इसको सॉल्व करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव को। देखिए यहाँ पर अठारह है, ये इधर प्लस का है, इधर आकर माइनस हो जाएगा, ठीक है ना, माइनस का चालीस बराबर में माइनस थ्री एक्स होगा कि नहीं होगा। तो अब देखिए इसको घटाइएगा तो इसमें से घटाइए, क्योंकि ये यहाँ पर क्या कम है और ये ज़्यादा है, है ना। तो यहाँ पर आप लोग को घटाने पर क्या आएगा जल्दी से बताइएगा आप लोग।
तो आप लोग को यहाँ पर जब घटाइएगा तो आप लोग का बाईस आ जाएगा, वो भी माइनस का, कैसा माइनस का, माइनस थ्री एक्स होगा कि नहीं, बोलेंगे यस सर होगा बिल्कुल, ठीक है ना। तो देखिए आगे अब आप लोग को क्या करना है, तो अब देखिएगा एक बात आप लोग को समझ में आ रहा है, इधर भी माइनस इधर भी माइनस, यानी कि माइनस माइनस कट गया, यानी कि बाईस बराबर थ्री एक्स होगा ना। तो एक्स बराबर हम लोग क्या लिख सकते हैं, बाईस बटे के तीन लिख सकते हैं, बोलेंगे यस, तो यही आप लोग का उत्तर हो जाएगा, ठीक है। बताइए समझ में आ रहा है ना। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर छः को यहाँ से आप लोग देख सकते हैं एंड इसको हम लोग यहाँ पर कॉपी पर सॉल्व करते हैं। तो कॉपी पर हम लोग इसको सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा माइनस नौ हुआ है ना। चलिए एक बात आप लोग इसमें ध्यान रख, चर और अचर आप लोग को पता होगा, ठीक है ना। ए बी सी डी को हम लोग चर बोलते हैं या अचर, ये बात आपको अगर पता हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके बताएंगे। अगर वो पता रहेगा ना, जिसमें देखिए ए बी सी डी का कोई भी लेटर लगा हो ना, उसको हम लोग यही साइड रहने देते हैं, और जो मतलब जो जिस जाति का है, जिस कैटेगरी का है, उसको उस साइड ले जाते हैं, ठीक है ना। तो ये माइनस नौ हुआ है तो माइनस नौ हुआ ले रहने देते हैं, इधर पहले प्लस का है, इधर आकर माइनस का हो जाएगा, होगा कि नहीं, बोलेंगे यस। तो अब आप लोग देखिए इसको सॉल्व कीजिए, माइनस नौ हुआ बराबर इसका बटे में कुछ नहीं तो एक है, इसका एलसीएम लेने पर छः आएगा, एक छः है ना, तो ग्यारह छः का छियासठ, छः एकम छः यानी कि पच्चीस होगा कि नहीं, बिल्कुल। तो माइनस नौ हुआ बराबर हो जाएगा, छः में से पाँच गया एक, छः में से दो गया चार, इकतालीस बट्टे के छः, यानी कि आप लोग को यहाँ पर कुछ समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर अगर हम लोग वाई बराबर रखें तो आप लोग रख सकते हैं, इधर देखिए इकतालीस बटे के छः, इधर इसका क्या, इधर गुना में इधर आकर भाग में हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर हम लोग लिखेंगे वन बटे में माइनस नाइन होगा ना। अब आप लोग इसको क्या कीजिए, वाई बराबर निकाल सकते हैं, इकतालीस एकम इकतालीस और नौ छः का चौवन, वो भी कैसा माइनस का, तो यही आप लोग का उत्तर हो जाएगा। बताइए समझ में आया आप लोग को, देख लीजिए यहाँ पर एक बार हम दे दिए देखने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन को हम लोग सॉल्व करते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन आप लोग अपने बुक में देख लीजिए और इसको अब आप लोग समझिएगा, ठीक है ना। चलिए तो देखिए ये है यहाँ पर 2.4, तो यहाँ पर 2.4 लिखना है, ये बराबर के उस साइड वाला माइनस वन जो है इसको इधर लाकर प्लस वन करना है, बराबर में एक्स बटे में 2.5 ऐसे लिख देंगे। अब इसको जोड़ने पर आएगा आप लोग को 3.4 बराबर में एक्स बटे के 2.5। यदि यहाँ पर 3.4 ये इधर भाग का है, इधर आकर बराबर के इस साइड आएगा है ना, तो ये क्या गुना में हो जाएगा, तो गुना करके बराबर में एक्स दे देंगे। एक्स का मान आप लोग जब गुना कीजिएगा तो आप लोग का आएगा 8.5 और ये हुआ आप लोग का आंसर, यानी कि एक्स का मान, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग एट को इसी प्रकार सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर देख लेंगे। क्वेश्चन नंबर एट को अब हम लोग समझ समझने का प्रयास करेंगे। देखिए यहाँ पर आप लोग थ्री एक्स बराबर हम लोग क्या लिखेंगे, एक माइनस का दस लिखेंगे, आप लोग कहेंगे यस। तो अब देखिए थ्री एक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस का नौ होगा, यस। तो अब देखिए एक्स बराबर क्या लिखेंगे हम लोग, माइनस नौ बटे तीन, इसको काटने पर माइनस तीन आएगा, यही आप लोग का उत्तर हो जाएगा। आगे का क्वेश्चन नंबर हम लोग नाइन को भी यहाँ पर लिखते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, टू है इंटू में एक्स प्लस के ग्यारह बटे चार बराबर में तेरह दिया है। इसको भी हम लोग इसी प्रकार सॉल्व करते हैं। तो देखिए आप लोग को इसमें करना क्या है कि टू एक्स इसको गुना करना है, तो यहाँ पर क्या आएगा टू एक्स प्लस के यहाँ पर ग्यारह दूना बाईस बटे के चार बराबर में तेरह। अब आप लोग देखिए टू एक्स बराबर क्या हुआ, ये इधर प्लस का उधर जाकर माइनस का, तो तेरह बटे में बाईस बटा चार। अब टू एक्स बराबर इसके नीचे में कुछ नहीं तो एक, इसका एलसीएम लेने पाएगा चार, एक चौका चार यानी कि तेरह चौका बावन है ना।
अब देखिए चार एकम चार यानी कि बाईस है ना, टू एक्स बराबर आप लोग क्या लिखिएगा, दो में से दो गया जीरो, पाँच में से दो गया तीन, यानी कि तीस बटे के चार। अब देखिए यहाँ पर बड़ा सिंपल है, एक्स बराबर देखिएगा तीस बटे में चार गुना वन बटे में दो, यही ना होगा। अब आप लोग इसको काटिए, देखिए कैसे कटता है, ठीक है ना। तो ऐसे भी इसको काट सकते हैं, दो एकम दो, पंद्रह दूना तीस है ना, यानी कि पंद्रह बटा चार इसका आंसर हो जाएगा, पंद्रह बटे में फोर एक्स का मान, यही आप लोग का उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम आशा करते हैं आपको क्वेश्चन नंबर नाइन भी समझ में आ गया होगा। अब क्वेश्चन नंबर दस को देखिए, बड़ा सिंपल है लेकिन आप लोग को हम सिखाते हैं, देखिएगा, ठीक है। तो चलो मेरे भाई क्वेश्चन नंबर दस को सॉल्व करते हैं। तो इधर देखिएगा एक्स बटे में तीन, अच्छा सर ये माइनस में है ना, प्लस माइनस क्या होता है, आप लोग क्लास सेवन में पढ़े हैं ना, प्लस माइनस क्या माइनस होता है। तो यहाँ पर चौदह बटे तीन दीजिए बराबर में तीन बटा सात। सर ये एक्स वाला है तो एक्स वाला यदि, अरे ये क्या लिखती है, एक्स बटा तीन है तो ये उधर हम कर देंगे ना, मतलब साइड चेंज साइन चेंज है ना। तो आप लोग को पता है ये माइनस क्या है, उधर जाकर क्या हो जाएगा, प्लस का होगा ना, तो चौदह बटे में तीन दीजिए। अब कहिएगा सर एलसीएम लेने तो हम लोग को आता है, तो एलसीएम लीजिए मेरे भाई, इक्कीस हो जाएगा। अब सात तिया इक्कीस, तो तीन तिया नौ, तीन सते इक्कीस, तो चौदह सते कितना होता है अंठानवे, बिल्कुल। तो एक्स बट्टे तीन बराबर में इसको जोड़िएगा तो कितना आएगा एक सौ सात बट्टे में इक्कीस आएगा, कहेंगे यस। तो अब देखिए इधर ये भाग में उधर जाकर क्या हो जाएगा, गुना में हो जाएगा ना, तो एक सौ सात बटे में इक्कीस गुना में तीन, तीन सते काटिए इसको, ठीक है ना। अब देखिए इसका आंसर, ठीक है। तो अब आप लोग का आंसर सिंपल था, बड़ा सिंपल था। एक भी क्वेश्चन अगर आप लोग को समझने में कोई भी प्रकार का दिक्कत हुआ हो तो आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं। मैं आशा करूंगा कि आप लोग को prashnawali 2.1 के ये दसों प्रश्न बढ़िया तरीका से समझ में आ गया होगा। हम नेक्स्ट वीडियो में आप सभी को ये prashnawali जो 2.2 है इसको बताएंगे और बड़े अच्छे तरीके से सारे क्वेश्चन को, एक एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन करके बताएंगे। इसके लिए आप लोग को करना क्या होगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा ताकि आप लोग को नेक्स्ट डे इस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। और क्लास एट के जो यहाँ पर हिंदी विषय है, इंग्लिश सब्जेक्ट है, साइंस हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, चाहे वह पॉलिटिकल साइंस यानी कि सिविक्स हो, सभी सब्जेक्ट का यहाँ पर क्वेश्चन आंसर करवाया गया है। आप लोग जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट बना हुआ है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।